संवाददाता आशुतोष मिश्रा भी ग्राउंड जीरो पर लगातार बने हुए हैं और वो बता रहे हैं कि कैसे लोगों में इस वक्त जबरदस्त गुस्सा है।
अब Joshimath 6000 फीट की ऊंचाई पर है, मैं उससे काफी ऊंचाई जिस गांव में हूं, इसका नाम है सुनील। यहीं से इस आपदा की शुरुआत हुई थी और वो कैसे, सुनील गांव बड़ा है, कई सारे घर अलग-अलग जगहों पर हैं, लेकिन जो घर इसकी जद में आए हैं, चपेट में आए हैं, वो भी ठीक इस केबल कार के नीचे, रोपवे के नीचे, यहाँ पर दरारें दिखने लगी हैं, घर अपनी जगह से खिसक रहे हैं, इनका पूरा हिस्सा टूट रहा है। ये पहला घर है, सीढ़ियों के नीचे आप आते हैं, सड़कों पर दरार हमने देखी, देखिए ये घर के प्लास्टर उखड़े हैं, यहाँ से घर का हिस्सा एक दूसरे से अलग हो चुका है और इससे पता चल रहा है, अगर आप देखें इसको नापें तो जमीन पर ये जिस तरह सीध में खड़ी होनी चाहिए, ये दरअसल टिल्ट हो चुके हैं ढलान की तरफ। यहाँ से मैं चाहूंगा मदन जी कैमरा लेकर के आए तो इससे पता चलेगा कि ये कैसे जो है ढलाव की तरफ ये जमीन टिल्ट हो चुकी है, ये पूरा स्ट्रक्चर। अब आगे आते हैं, इस घर के देखिए क्या हाल किया है प्रकृति ने। जैसे जैसे मिट्टी खिसकती गई, पहाड़ खिसकता गया, ये दीवारें अब इतना मजबूत ढांचा होता है, अब सीमेंट का इस्तेमाल है, सरिया लगाया गया है, उसके बाद ऊपर का ढांचा अलग रह गया, नीचे जो है दरार आ गई है। ये आधे फुट की पूरी दरार दरअसल एक ही दीवार दो टुकड़ों में बट के रह गई है, पूरी तरह से अलग नहीं हुई है, लेकिन अब एक साथ भी नहीं है। तो आप देख रहे हैं ये घर यहाँ से टूट चुका है, जिस पर चलते थे लोग, ये पूरा, ये देखिए, ये चलने के लिए बरामदे का इलाका है, ये बरामदा भी टूट चुका है। और आगे आपको लेकर के आता हूं, बरामदे का आगे का जो हिस्सा था जहां पर ये लोग बैठ सकते थे, ये पूरा समतल इलाका जो है ढलाव में आ गया। इसी से पता चल रहा है कि जमीन कितनी खिसकी है। और यहां से ये शायद बेहतर बयां करे तस्वीरें, पूरी की पूरी जमीन जो पहले समतल थी, ऊंचाई पर थी, ये लगभग एक फीट नीचे धसकी हुई। आप देख रहे हैं इसके ये किस तरह नीचे आई है, लगभग एक फीट तक नीचे बैठ गई है। और यहां से ये पूरा हिस्सा बताता है कि आखिर ये खतरा कितना बड़ा है। तो ये जितने घर हैं इन सबको भी कहा गया यहाँ से चले जाइए। बहुत सारे लोग हैं जो घर छोड़कर नहीं जा रहे हैं। अब देखिए घरों का क्या हाल हुआ है, ये इतनी अब जर्जर हो चुकी हैं, यहाँ जाना सुरक्षित बिल्कुल नहीं है। यहाँ से देखिए दीवार, ये हिस्सा आगे आ चुका है, कुछ पीछे रह गया है, ये पूरा हिस्सा खिसक के आगे आ रहा है। देख रहे हैं आप दीवारों में जो टूट है, यहाँ से पूरा का पूरा हिस्सा आगे। जाहिर है जब जमीन जिस पर बना हुआ है जब खिसक रहा है तो सब कुछ टूटेगा। अब आपको दूसरे हिस्से में लिए चलते हैं सुनील गांव में। यहाँ पर भी देखें पूरा का पूरा घर जो है वो टूट चुका है। अंधेरा है, इस कमरे में लोग नहीं रह रहे हैं, लेकिन फिर भी हम कुछ आपको दिखा, दिखाने की स्थिति में होंगे। ये कमरा देखिए पूरी तरह से तबाह हो बर्बाद हो चुका है। एक तरफ से इंक्लाइंड है, ये झुक गया है एक तरफ, और इससे नुकसान का अंदाजा लगता है। घर टूट चुका है, खेत बारी है, उसको खोने का डर है, बहुत सारा सामान है, सालों से गृहस्थी बसती है, पैसा लगता है, हर कोई समझता है क्या कुछ आप जमा करके रखते हैं आगे पूरी जिंदगी के लिए, वो सब कुछ नुकसान हो गया। देखिए नीचे खेत है, इन्होंने सब्जियां उगा रखी हैं, मैं पत्ता गोभी की पूरी फसल देख रहा हूँ, आगे कई सारे सेब के पेड़ मैंने देखे हैं। ये सब कुछ छोड़ करके एक अनजान जगह पे जाना, और वो भी ऐसा कि जहां Joshimath में जो आपदा है वो कहीं आगे ना हो जाए। मन में बहुत सारे डर हैं, बहुत सारी चिंताएं हैं, और इसीलिए ये जो सुनील गांव के लोग हैं वो यहाँ से नहीं जाना चाहते, बावजूद उसके कि खतरा इतना बड़ा है। जो कुछ मैं देख रहा हूँ ये बेहद डरावना है। फिलहाल एक होटल में इनको रख दिया गया, वहां चले जाते हैं, लेकिन पूरा दिन यहीं बिता रहे हैं क्योंकि सामान कहाँ ले जाएं। बहुत सारे सवाल जहन में है जिनका जवाब न प्रशासन दे पा रहा है न उत्तराखंड की सरकार। Joshimath से ऊपर सुनील गांव से मदन प्रसाद के साथ मैं आशुतोष मिश्रा, aaj tak.
तो दरअसल एक गांव नहीं है, ऐसे कई गांव हैं जहां पर बर्बादी का यही मंजर है और यही दिखाने की कोशिश कर रहे थे आशुतोष। लेकिन इस बीच जो लोग विस्थापित हुए हैं, जिन्हें होटल्स में रहना पड़ रहा है, जो जहां तहां शिफ्ट कर दिए गए हैं, उनका क्या हाल है, देखिए इस रिपोर्ट के जरिए।
Joshimath के दो होटल्स माउंट व्यू और मलारी इन है। इन्हीं दो होटल्स का ध्वस्तीकरण की कार्रवाई करने के लिए एसडीआरएफ की टीम स्टैंड बाय पे है। अगर इन होटल्स को नहीं तोड़ा गया तो धीरे धीरे पीछे की तरफ झुकते जा रहे हैं और खतरा यह है कि पूरे जो मकान इस टेरेन में नीचे बसे हुए हैं उसको डैमेज कर देंगे दोनों होटल्स। लेकिन इस वक्त वहां पे जबरदस्त धरना प्रदर्शन चल रहा है और उस धरना प्रदर्शन में वो लोग भी शामिल हैं जो इन घरों में रहते थे और इनके घरों की भी जो तस्वीर है भयावह है। उनका कहना है कि धामी सरकार सब।